हेलो बच्चों, कैसे हो आप? होप एवरीथिंग इज फाइन। चलिए बच्चों, आज कुछ नया पढ़ते हैं, इंटरेस्टिंग, मजा आएगी, बहुत अच्छा लगेगा आपको। देखो बोर्ड में पीछे क्या लिखा हुआ है, thermodynamics Of Mixing. तो मिक्स जब करते हैं तो कैसे थर्मोडायनेमिक पैरामीटर्स उस मिक्सिंग में चेंज होते हैं, आज हमको ये पढ़ना है। और बच्चों मिक्सिंग में भी हम लोग एक पर्टिकुलर एग्जाम्पल लेने जा रहे हैं, mixing of ideal gases. Mixing of ideal gases, ठीक है। आइडियल गैसेस को अगर मिक्स करते हैं तो थर्मोडायनेमिक पैरामीटर्स किस तरह से चेंज होते हैं ये देखना है। अच्छा, आइडियल गैसेस की मिक्सिंग तो बोल दी हमने, पर वो मिक्सिंग भी ideal mixing पढ़ने जा रहे हैं। इसका मतलब आइडियल गैसेस की ideal mixing, ये क्या होता है? तो यहाँ पे सबसे पहली चीज मैं आपको बता दूं कि आगे जो भी हम लोग इस समय पढ़ने जा रहे हैं वो है ideal mixing. When we say ideal mixing बच्चों, by ideal mixing we mean that mixing किन्हीं पर्टिकुलर कंडीशंस में हो रही है, और अगर वो कंडीशन सेटिस्फाइड हैं तो आप उस मिक्सिंग को क्या बोलोगे? आइडियल, है ना। तो ideal mixing के लिए क्या कंडीशंस या क्या क्राइटेरिया सेटिस्फाई होने चाहिए? सबसे पहली बात बच्चों, अगर ideal mixing करनी है तो ideal mixing should be isothermal as well as isobaric. Isothermal होना चाहिए और Isobaric. इसका क्या मतलब होता है बेटा? इसका मतलब होता है कि टेम्परेचर और प्रेशर क्या होने चाहिए? कांस्टेंट। क्या होने चाहिए? Constant. Isothermal temperature should be constant, isobaric pressure should be constant. तो हम जो भी मिक्सिंग पढ़ने जा रहे हैं वो ideal mixing है, और ideal mixing के लिए Isothermal और Isobaric होना चाहिए पूरा मिक्सिंग का process. Now let us consider two ideal gases, जैसा मैं यहां पे बनाने जा रहा हूं, ताकि वो पूरा सिस्टम जो भी मिक्सिंग का हो उसमें टेम्परेचर और प्रेशर क्या रहना चाहिए? कांस्टेंट। तो एक काम करते हैं, एक वेसल बनाते हैं, कंटेनर बना लेते हैं। चलिए बना लिया कंटेनर। कंटेनर को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है with the help of a partition, right. Left side पे गैस ए है जिसके मोल्स एन ए हैं, और इस लेफ्ट साइड का पोर्शन का वॉल्यूम वी ए है। टेम्परेचर बच्चे टी है और इस गैस का प्रेशर अभी पी है। गैस का प्रेशर कितना है बेटा? पी। राइट साइड पे एक दूसरी गैस है, लेट इट बी बी, इसके नंबर ऑफ मोल्स कितने हैं? एन बी, और इस वाले सेक्शन का वॉल्यूम कितना है? वी बी, और इस गैस का भी टेम्परेचर कितना है? टी। फिर से समझो, एक कंटेनर है, हमने उसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है। एक सेक्शन का वॉल्यूम वी ए है, दूसरे सेक्शन का वॉल्यूम वी बी है। एक गैस ए, दूसरी गैस बी, दोनों के मोल्स एन ए और एन बी, और यहां पे दोनों ही गैसेस का प्रेशर बराबर है, प्रेशर कांस्टेंट है। लेट द प्रेशर बी पी, इस गैस का भी प्रेशर पी है, इस गैस का भी प्रेशर पी है, ठीक है। ये हमारी इनिशियल सिचुएशन है, ये हमारी इनिशियल सिचुएशन है। अब हमें क्या करना है, हमें बिना कुछ हरकत किए हुए धीरे से ये पार्टीशन को रिमूव कर देना है। ये जो पार्टीशन है, इस पार्टीशन को हम करने वाले हैं रिमूव। चलिए बेटा इस वाले पार्टीशन को हम करते हैं रिमूव। तो मिक्सिंग का मतलब है अब आप पार्टीशन को रिमूव कर दीजिए। अच्छा, इसको फिर मिक्सिंग कैसे हो जाएगी बेटा? इसमें पार्टीशन जैसे ही आप रिमूव करोगे तो इधर वाली गैस इधर मूव करना शुरू होगी, इधर वाली गैस इधर मूव करना शुरू होगी, तो एक तरह से मिक्सिंग होने वाली है। ठीक है, ये गैस ए और बी का मिक्सिंग होगा यहाँ पे। So let us remove this partition. अच्छा, फाइनल प्रेशर को भी मुझे पी ही रखना है, प्रेशर चेंज नहीं करना है, क्योंकि मुझे बोला गया है ideal mixing मैं कर रहा हूं, Isobaric है और Isothermal है। इसका मतलब फाइनल टेम्परेचर भी मुझे टी रखना है। यदि मुझे फाइनल प्रेशर पी रखना है तो बच्चे ये वॉल्यूम V A plus V B हो जाएगा। ये टोटल वॉल्यूम, जैसे ही मैं यहां से पार्टीशन हटाऊंगा तो ये पूरा स्पेस अब अवेलेबल है गैसेस के लिए। गैस ए इस पूरे स्पेस में घूमेगी फिरेगी, गैस बी इस पूरे स्पेस में घूमेगी फिरेगी। तो अब टोटल स्पेस का वॉल्यूम कितना हो गया, V A plus V B. Final pressure भी बच्चे कितना है, पी। प्रेशर चेंज नहीं हो रहा है, टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा है। अब हमें इसमें जो अलग-अलग थर्मोडायनेमिक पैरामीटर्स हैं, चलिए उनकी वैल्यू निकालते हैं या उनमें चेंज क्या हो रहा है ये पता करते हैं। सबसे पहले बच्चों वॉल्यूम में चेंज देखते हैं कि वॉल्यूम में चेंज क्या हुआ। अगर हम ए और बी को अपना सिस्टम मान लें, सिस्टम ए गैस और बी गैस हमारा सिस्टम है, तो इनिशियली ए का वॉल्यूम वी ए था, बी का वॉल्यूम वी बी था। इसका मतलब इस ए और बी सिस्टम का वॉल्यूम V A plus V B था। और अगर आप बेटा फाइनल देखो, फाइनल यहां पे अब आपके पास एक मिक्सचर है और वो मिक्सचर दो गैसेस का है, आइडियल गैसेस का, ए और बी का। टोटल मोल्स कितने होंगे बेटा, Na प्लस एनबी। अब इस मिक्सचर का फाइनल वॉल्यूम भी VA प्लस VB है। क्या वॉल्यूम में कोई चेंज हुआ? क्या वॉल्यूम में कोई चेंज हुआ? पहले वॉल्यूम सिस्टम का कितना था, दोनों का मिला के बताओ, VA प्लस VB। बाद में भी वॉल्यूम कितना हो गया, VA प्लस VB। तो क्या कोई वॉल्यूम चेंज हुआ मिक्स होने पे? The answer is no, volume change नहीं हो रहा है। इसका क्या मतलब है? इसका यह मतलब है कि delta V mixing in ideal mixing is zero, zero. इसका मतलब वॉल्यूम चेंज नहीं हुआ मिक्स होने पे। Delta means change, change in volume. Mixing होने पे क्या कोई चेंज इन वॉल्यूम हुआ? The answer is no. इसलिए ये वैल्यू कितनी आ रही बच्चे? जीरो। ये वैल्यू कितनी आ रही बेटा? जीरो। ठीक है, अब हमें दूसरे पैरामीटर्स निकालने हैं। चलिए बेटा डेल्टा एच मिक्सिंग पता करते हैं। डेल्टा एच मिक्सिंग, इसको मैं थोड़ा सा ऊपर करूंगा। डेल्टा एच मिक्सिंग पता करते हैं। क्या बच्चों आपको मालूम है कि आइडियल गैसेस की enthalpy is a function of temperature only? मालूम है, बहुत अच्छे से मालूम है। आइडियल गैसेस की enthalpy is a function of what?
फंक्शन ऑफ व्हाट? बताइए बताइए, function of what? Temperature only. सिर्फ आइडियल गैसेस की एंथैल्पी, सिर्फ नहीं, आइडियल गैसेस की एंथैल्पी टेम्परेचर पर ही डिपेंड करती है। और अगर टेम्परेचर चेंज ही नहीं हो रहा पूरे प्रोसेस में, मिक्सिंग के पहले भी इंडिविजुअल टेम्परेचर्स टी थे, मिक्सिंग के बाद भी इंडिविजुअल टेम्परेचर्स टी हैं, कोई चेंज इन टेम्परेचर नहीं है, तो क्या एंथैल्पी चेंज होगा? नहीं होगा। क्यों? क्योंकि एंथैल्पी तो टेम्परेचर पे डिपेंड कर रही, टेम्परेचर कांस्टेंट, एंथैल्पी भी कांस्टेंट, और अगर कांस्टेंट चेंज भी कांस्टेंट अगर कोई क्वांटिटी है उसमें आप चेंज पता करोगे तो चेंज कितना आएगा? जीरो। तो delta H mixing is also zero in ideal mixing. Ideal mixing में डेल्टा एच मिक्सिंग भी क्या हो गया बच्चे? जीरो हो गया। अब हमें दो चीजें और चाहिए, delta S mixing, entropy of mixing, और दूसरा है delta G mixing, Gibbs energy change कितना हो रहा है मिक्सिंग के इस प्रोसीजर में। ठीक है, तो एक काम करते हैं, सबसे पहले डेल्टा एस मिक्सिंग निकालते हैं। लेकिन उसको पता करने के लिए बेटा मुझे आपको एक छोटा सा कॉन्सेप्ट बताना है और आप एक चीज रिकॉल करने की कोशिश करो। अगर मैं आपसे बेटा पूछूं कि कोई आइडियल गैस है और उसमें कोई प्रोसेस होता है आइडियल गैस पे और उस प्रोसेस में चेंज इन एंट्रोपी पता करो, ideal gas is undergoing a process, उस प्रोसेस में मैं आपसे बोलूं कि delta S for that ideal gas बताइए क्या होगा, तो आपने शायद ये फॉर्मूला बहुत अच्छे से पढ़ रखा होगा, delta S change in entropy for, याद रखिएगा ये फॉर्मूला जो भी लिखने जा रहा हूं आइडियल गैस के लिए ही अप्लाई करता है। Delta S is equal to N CVM L N natural log, log base E है ये, natural log, log T two upon T one plus N R L N P one upon, sorry यहां पी वन नहीं बल्कि यहां पे क्या होगा, यहां पे V two upon V one है ना, V two upon V one. अगर यहाँ सीपीएम होता तो फिर प्रेशर आता, यहाँ सीवीएम है तो यहाँ पे क्या आएगा, वॉल्यूम आएगा, यहाँ सीपीएम है तो यहाँ पे वॉल्यूम आएगा। अब बेटा ये पूरा प्रोसेस हो रहा है कांस्टेंट टेम्परेचर पे। अगर कांस्टेंट टेम्परेचर पे हो रहा है तो T2 और ये जो T1 है ये दोनों बराबर है, इसका मतलब ये रेशियो कितना है बच्चे, वन, ये रेशियो वन है और लॉग वन ये होने वाला है जीरो। इसका मतलब ये पूरा पोर्शन इस वाले केस के लिए जीरो, इस पर्टिकुलर एग्जांपल के जहां टेम्परेचर कांस्टेंट है ये पहला वाला टर्म जीरो होने वाला है। इसका मतलब है कि डेल्टा एस आइडियल गैस के लिए अगर टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है तो N R L N, V two मतलब V final upon V initial कह सकते हैं, सही है ना, V final upon V initial कह सकते हैं। आई होप कि आपको समझ में आ रहा है कि ये एग्जैक्टली क्या है, और मैं यहाँ पे ये भी मान रहा हूं कि आपको ये रिजल्ट अच्छे से मालूम है, अगर नहीं मालूम है तो इसको भी हम लोग डिराइव कर लेंगे, but some other day, right. अभी तो इस पे फोकस करते हैं कि एग्जैक्टली ये क्या हो रहा है। तो हमें ये मालूम है कि डेल्टा एस की वैल्यू अगर प्रोसेस में टेम्परेचर कांस्टेंट है तो आइडियल गैस के लिए ये लिख सकते हैं। अब मैं एक काम करूंगा, मैं नेक्स्ट पेज पे चलता हूं। आप बेटा ये चीज समझ में आ गया, हम नेक्स्ट पेज पे चल के आपको ये बताएंगे कि डेल्टा एस ए के लिए और बी के लिए कैसे पता करेंगे। अच्छा, नेक्स्ट पेज पे जाने के लिए हमें एक चीज और पता होनी चाहिए, और वो मुझे मालूम है कि आपको पता होगी। क्या आप सभी को मालूम है कि आइडियल गैस के लिए पीवी की वैल्यू एनआरटी होती है? आप बोलोगे यार सर ये भी कोई पूछने की जरूरत है, बिल्कुल मालूम होगी। अच्छा बच्चे, प्रेशर कांस्टेंट है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, इस पूरे प्रोसेस में प्रेशर और टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो क्या बेटा मैं वॉल्यूम को प्रोपोर्शनल टू मोल्स लिख सकता हूं? क्यों ऐसा? इसलिए क्योंकि P और T की वैल्यू बच्चे क्या है? कांस्टेंट। P और T की वैल्यू क्या हो गई? Constant. Volume is proportional to number of moles, right. तो हमें यह पता होना चाहिए कि volume proportional to number of moles है। क्यों? क्योंकि आइडियल गैस है और प्रेशर टेम्परेचर कांस्टेंट है। तो इतनी जानकारी के साथ अब मैं मूव करता हूं नेक्स्ट पेज पे और एंट्रोपी ऑफ मिक्सिंग कैलकुलेट करते हैं। चले नेक्स्ट पेज पे, इसको एक बार आप देख लो, लिख लो, चलते हैं। राइट, चलिए नेक्स्ट पेज पे। हमारी ओरिजिनल प्रॉब्लम क्या थी हमारे पास, मैं फिर से उसको ड्रॉ कर रहा हूं, इधर ड्रॉ करता हूं बेटा। हमारे पास इस तरह का एक सिस्टम था, हमने दो गैसेस ली थी ए और बी, इसका वॉल्यूम वी ए था, इसका वॉल्यूम वी बी था, इसका मोल्स एन ए, इसके मोल्स एन बी, इसका टेम्परेचर टी, इसका टेम्परेचर टी। हमने पार्टीशन को हटाया, मिक्सिंग हुई और मिक्सिंग के बाद आपको मिला एक मिक्सचर दो गैसेस का। वो दो गैसेस हैं बेटा ए और बी। टोटल मोल्स हो गए Na प्लस एन बी और टोटल वॉल्यूम हो गया VA प्लस VB और टेम्परेचर में कोई बदलाव नहीं, टेम्परेचर अभी भी कितना है, टी है, टेम्परेचर अभी भी टी है। हमें इस प्रोसेस के लिए चेंज इन एंट्रोपी पता करना है। अब ए और बी हमारे लिए सिस्टम है, तो ये दो गैसेस हमारे लिए सिस्टम है। Now let us find delta S for both these gases और फिर उनको ऐड कर देंगे ताकि टोटल एंट्रोपी चेंज पता चल जाए। चलिए एंट्रोपी चेंज पता करते हैं। सबसे पहले बच्चे गैस ए के लिए, तो डेल्टा एस फॉर ए क्या लिखेंगे, N R L N V final upon V initial. चलिए लिखते हैं N A R L N natural log V final. अच्छा, गैस ए के लिए वी फाइनल क्या होगा? जैसे ही आप ये पार्टीशन रिमूव करोगे गैस ए पूरे इस वॉल्यूम में स्प्रेड हो जाएगा। पूरे वॉल्यूम में स्प्रेड होगा कि नहीं होगा? अरे आप बताओ, पूरे वॉल्यूम में स्प्रेड होगा कि नहीं होगा? होगा ना। पूरा वॉल्यूम मतलब कितना वॉल्यूम? VA प्लस VB। तो फाइनल वॉल्यूम क्या है बच्चे? फाइनल वॉल्यूम है VA प्लस VB। और इनिशियल वॉल्यूम इसका क्या था? इनिशियल वॉल्यूम क्या था? इनिशियली सिर्फ यहां पे कंटेंट थी ये गैस, सिर्फ VA वॉल्यूम में सीमित थी, तो initial volume is VA. So this is NAR ln VA plus VB upon VA। ये change in entropy gas A के लिए है। चलिए गैस बी के लिए भी कैलकुलेट करते हैं। Delta S for gas B will be NBR ln VA plus VB divided by initially B का वॉल्यूम, बी सिर्फ यहां पे कंटेंट थी, तो उसका वॉल्यूम बच्चे क्या हो जाएगा, VB। I hope कि ये बहुत अच्छे से क्लियर है आपको।
Final volume V A plus V B, initial volume B के लिए कितना था, बी था, वी बी, राइट। अब एक काम करो, दोनों की एंट्रोपी को ऐड करो ताकि हमें उस पूरे सिस्टम की एंट्रोपी चेंज पता कर पाए। तो डेल्टा एस मिक्सिंग और मिक्सिंग बोले change in entropy for this mixing process, so delta S mixing is equal to, इन दोनों को ऐड करो बच्चे, तो इन दोनों को ऐड करोगे तो क्या आएगा, N A R L N V A plus V B divided by V A plus N B R L N V A plus V B और इनिशियल वॉल्यूम बी के लिए था वी बी। अब यहां पे जो लास्ट पेज में चलते चलते मैंने आपको बताया था कि volume is proportional to number of moles, उसका यूज करते हैं, उसका यूज करते हैं। Volume is proportional to number of moles, उसका यूज करते हैं। अच्छा, उसके पहले थोड़ा इस एक्सप्रेशन में लॉग लॉग खेल लेते हैं, लॉग खेलते हैं। एक काम करो, इस वाले एक्सप्रेशन को आप रेसिप्रोकल करो, इसको आप पलट दो, इसको रेसिप्रोकल करो, इसको भी रेसिप्रोकल करो। जब आप रेसिप्रोकल करोगे तो यहां लगेगा माइनस साइन, ये समझ में आता है आपको। तो एक काम करते हैं, delta S mixing is equal to, इसको पलटो बेटा और माइनस साइन लगाएंगे तो N A R L N V A upon V A plus V B, ये हो जाएगा पलटने पे, इसको भी पलटो, N B R L N V B upon V A plus V B, पलट दिया इसको हमने। अब एक बहुत मजेदार एक्सप्रेशन आएगा, क्या होगा, V A upon V A plus V B को क्या मैं आप बताऊं, अब आप बताओ, अभी पिछले पेज पे मैंने आपसे बोला था कि since P and T is constant so volume is proportional to number of moles. अब वॉल्यूम अगर proportional to number of moles है तो क्या मैं VA upon VA plus VB को NA upon NA plus NB लिख सकता हूं? लिख सकता हूं। आप नहीं भी बोलोगे तब भी मैं बोलूंगा लिखेंगे, लिखना ही पड़ेगा। VA upon VA plus B is equal to NA upon NA plus NB। और ये और कुछ नहीं बल्कि मोल फ्रैक्शन ऑफ ए है। So this is mole fraction of A. Similarly बेटा VB upon VA plus VB, VB upon VA plus VB is nothing but NB upon NA plus NB, and this is mole fraction of B. This is mole fraction of B. बहुत मजेदार हो गया ये तो। ये पूरा एक्सप्रेशन जो VA upon VA plus VB है और ये VB upon VA plus VB है, ये मोल फ्रैक्शन के टर्म्स में रिड्यूस हो गया। तो हमारा एक्सप्रेशन थोड़ा सा सिंप्लीफाई हो जाएगा। चलिए इसको सिंप्लीफाई कर देते हैं। अब इस डेल्टा एस को थोड़ा सा और ऊपर करता हूं। इस डेल्टा एस को मैं क्या लिख सकता हूं, देखो बेटा डेल्टा एस मिक्सिंग मैं लिखने वाला हूं और इसकी वैल्यू होगी minus N A R L N, यहां पे एक्स ए आएगा minus N B R L N X B.
है ना। अगर हम दो गैसेस को मिक्स करते हैं तो हमारा ये डेल्टा एस मिक्सिंग का एक्सप्रेशन है। इसको सिंप्लीफाई भी कर सकते हैं, थोड़ा जनरलाइज भी कर सकते हैं। तो एक काम करो, हमने दो गैसेस को मिक्स किया तो ये एक्सप्रेशन आया। अब अगर मैं बहुत सारी गैसेस को मिक्स करता हूं तो आप एक एक्सप्रेशन मैं लिखने वाला हूं, उसकी वैलिडिटी चेक करो कि क्या वो मैं लिख सकता हूं या नहीं लिख सकता हूं, ठीक है। आप उसको चेक करो कि क्या मैं लिखूंगा या नहीं लिखूंगा। Delta S mixing is equal to, is equal to minus R summation N I L N X I, minus R summation N I L N X I. क्या मैं ये लिख सकता हूं? इसको मैंने जनरलाइज कर दिया बेटा। यहां N I is number of moles of ith gas and X I is mole fraction of ith gas. अब ith gas क्या होगी? अगर आप दो गैसेस को मिक्स कर रहे हो तो ith gas 1 और 2 गैसेस होंगी, अगर तीन को मिक्स कर रहे हो तो आई की वैल्यू 1 2 3 हो जाएगी। अकॉर्डिंगली आप ये एक्सप्रेशन को यूज कर सकते हो। So this is very important, this is very very important. इसको आप ध्यान रखेंगे, याद रखो तो और भी अच्छा है बेटा। लेकिन ये भी याद रखना कि ये ideal mixing के लिए हमने ऑब्टेन किया है। ideal mixing का मतलब है कि हमने इस पूरी मिक्सिंग में टेम्परेचर और प्रेशर को रखा है कांस्टेंट, टेम्परेचर और प्रेशर को रखा है कांस्टेंट। एक बात और, कई बार क्या होगा, अब ये चीजें तो हम लोग बहुत अच्छे से याद रखते हैं, लेकिन एग्जामिनेशन में कई बार कुछ चीजें मतलब सिली मिस्टेक्स होती हैं, छोटी-छोटी गलतियां होती हैं और उन गलतियों के कारण भारी कीमत चुकानी पड़ती है, ये आपको भी मालूम है। अब मैं आपको जो चीज बताने वाला हूं वो ये कि डेल्टा एस मिक्सिंग यहां जो आएगा, आप बेटा उसकी एसआई यूनिट बता दो मुझे, एसआई यूनिट क्या होगी, एसआई यूनिट क्या होगी? अभी, अभी जो मैंने चेंज इन एंट्रोपी निकाला है उसकी एसआई यूनिट बताएं तो मैं आपको बता दूं, वैसे भी एंट्रोपी की यूनिट क्या होगी, अगर मैं एसआई यूनिट की बात करूं तो बच्चे ये जूल पर केल्विन होती है। तो यहां पे जो डेल्टा एस मिक्सिंग आएगा बच्चे वो किस में आएगा, जूल पर केल्विन में। किस में आएगा, जूल पर केल्विन में। लेकिन कई बार क्वेश्चंस में ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जिसमें आपसे पूछा जाएगा कि डेल्टा एस मिक्सिंग बताओ, लेकिन ऑप्शन में आपको ये यूनिट नहीं मिलेगा, ये यूनिट ऑप्शन में नहीं मिलेगा, बल्कि आपको क्या मिलेगा, joule per mole per kelvin, joule per mole per kelvin. तो ये ऑप्शन नहीं है, यहां तो जूल पर केल्विन है। यहां अगर इस फॉर्मूले से हम लोग वैल्यूज पता करेंगे तो वो आएंगे जूल पर केल्विन में, पर ऑप्शंस हमारे पास ऐसे पूछे जाएंगे या ऐसे प्लेस्ड होंगे कि वहां ऑप्शंस में जूल पर मोल पर केल्विन, इसका मतलब है वो molar change in entropy of mixing पूछना चाहते हैं। क्या पूछना चाहते हैं? Molar change in entropy on mixing. वो कैसे पता करेंगे? कुछ नहीं करना बेटा, जो भी टोटल मोल्स हैं उनसे इस एक्सप्रेशन को डिवाइड कर दो। अगर मोलर का, मोलर का मतलब क्या होता है, जैसे ही मोलर वर्ड आए तो molar stands for 1 mole, तो आपने टोटल मोल्स के लिए ये कैलकुलेट किया है। अगर एक मोल के लिए कैलकुलेट करना हो तो वो टोटल मोल से डिवाइड कर दो इसको।
तभी तो आएगा मोलर। मोलर कैसे आएगा? आप इस एक्सप्रेशन को टोटल मोल से डिवाइड कर दो तो वो मोलर एक मोल के लिए आ जाएगा। चलिए डिवाइड करते हैं, तो डेल्टा एस मिक्सिंग, और मैं लिखने वाला हूँ मोलर। मोलर का मतलब है अब एक मोल के लिए, और इसकी यूनिट बच्चे जूल पर मोल पर केल्विन होगी। एसआई यूनिट की मैं बात कर रहा हूँ, जूल पर मोल पर केल्विन। और कैसे ऑब्टेन कैसे करोगे इस वाले एक्सप्रेशन को, ये जो मैंने एक्सप्रेशन लिखा N I L N X I, इस वाले एक्सप्रेशन को टोटल मोल से डिवाइड कर दो। टोटल से डिवाइड कर दिया। जैसे ही मैंने मोल्स को टोटल मोल से डिवाइड किया, आपको एक चीज तुरंत स्ट्राइक करनी चाहिए कि सर ये तो कुछ और ही आ रहा है। N I upon N total, moles of a given component divided by total moles. बेटा क्या है? मोल फ्रैक्शन है उस कंपोनेंट का, उस कंपोनेंट का मोल फ्रैक्शन है। तो जैसे ही आपने एन आई एन टोटल देखा, अब अगले ही स्टेप में मैं आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट लिखने वाला हूँ, और डेल्टा एस मिक्सिंग, लेकिन मोलर, मोलर, मोलर का मतलब है यूनिट ये वाली होगी, जूल पर मोल पर केल्विन। ये आ जाएगा बेटा minus R sigma X I L N X I. This is important, इसको याद रखेंगे, minus R sigma X I L N X I, और ये आएगा जूल पर मोल पर केल्विन। बहुत एक सिंपल सा कॉमन सेंस लगाओ ना, एक्स आई की कोई यूनिट होगी क्या? क्या मोल फ्रैक्शन की कोई यूनिट होगी? The answer is no. इधर नेचुरल लॉग है एक टर्म का, और ऑब्वियसली लॉग के अंदर जो क्वांटिटी होनी चाहिए वो यूनिटलेस होनी चाहिए, तो ये तो यूनिटलेस है, ये भी यूनिटलेस है। इसका मतलब इस एक्सप्रेशन की यूनिट वही होगी जो आर की यूनिट होगी, और आर की यूनिट क्या होती है? Joule per mole per kelvin. R की यूनिट यही तो होती है, तो जूल पर मोल पर केल्विन आएगा। ठीक है, तो ये वाला एक्सप्रेशन भी आप ध्यान में रखेंगे। ठीक है, हमने डेल्टा वी मिक्सिंग डिटरमाइन कर लिया, वो कितना था बेटा? Zero. Delta H mixing determine कर लिया बच्चे, वो कितना? Zero. Delta S mixing determine कर लिया, दो एक्सप्रेशन आए। अगर एन मोल्स के लिए टोटल मोल्स के, ये टोटल है, है ना, ये टोटल है, ये बच्चे टोटल चेंज इन एंट्रोपी है, और ये मोलर है, तो टोटल के लिए ये एक्सप्रेशन है, मोलर के लिए एक्सप्रेशन है। कई बार पेपर में क्वेश्चन आएगा तो आपको ये नहीं बोलेगा कि टोटल पता करो या मोलर पता करो, तो पता कैसे करते हैं? वो यूनिट से पता करेंगे। जूल पर केल्विन में अगर कुछ पूछा है तो हमें टोटल पता करना है, और अगर जूल पर मोल पर केल्विन में पता करना है तो हमें मोलर पता करना है। अब एक चीज हमें और पता करनी है और वो है डेल्टा जी मिक्सिंग। मिक्स होने के इस प्रोसेस में change in Gibbs free energy कितनी है बेटा, ये हमें कैलकुलेट करना, और वो बहुत आसान है। इतना सब करने के बाद तो वो that is a cake walk. चलिए फिर केक वॉक करते हैं।
यहां तक कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए। एक बार आप फिर से देखोगे ना, ये बहुत सिंपल तरीके से आया है, लेकिन बेटा ये याद रखना, मैं बार बार बोल रहा हूं कि ये जो भी रिजल्ट है this is valid only if mixing is done at constant temperature and pressure, that means it is ideal mixing. ये बहुत जरूरी होता है। कई बार सिर्फ इस एक्सप्रेशन पे आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इस कंडीशन पे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि ideal mixing का मतलब क्या है, किस सिचुएशन में मिक्सिंग करें तो हम उसको ideal mixing बोलेंगे। चलो एक काम करते हैं, डेल्टा जी मिक्सिंग निकालते हैं। आपको बेटा ये मालूम चल गया है कि टेम्परेचर और प्रेशर कांस्टेंट, और यदि टेम्परेचर प्रेशर कांस्टेंट है, टी और पी कांस्टेंट होने पे आपको मालूम है कि डेल्टा जी को हम लिख सकते हैं delta H minus T delta S, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? अगर टेम्परेचर प्रेशर कांस्टेंट है तो delta G equal delta H minus T delta S लिखा जा सकता है। तो एक काम करो, यहां delta G mixing is equal to delta H mixing minus T delta S mixing लिखते हैं, ठीक है। और डेल्टा एच मिक्सिंग तो पहले ही जीरो ऑब्टेन कर चुके हैं, delta S mixing already obtain कर चुके हैं, तो आ जाएगा डेल्टा जी मिक्सिंग के नहीं आ गया। चलो एक काम करो, डेल्टा एस मिक्सिंग का फॉर्मूला यहां पे लाके चिपका दो, चिपकाओ भाई, फेविकोल से नहीं लिखते हैं, delta G mixing is equal to, ये माइनस और उसमें माइनस था तो दोनों माइनस हो जाएंगे प्लस, ये आएगा बेटा R T summation N I L N X I, N I L N X I, R T summation N I L N X I, ये आ जाएगा डेल्टा जी मिक्सिंग। इसकी यूनिट बताओ, इसकी यूनिट अभी जो डेल्टा एस मिक्सिंग का मैंने एक्सप्रेशन रखा है वो एक्सप्रेशन था जूल पर केल्विन का, टेम्परेचर से मल्टीप्लाई किया तो केल्विन गायब, अब बचेगा सिर्फ जूल, इसका मतलब ये जूल है। कई बार ये आपसे नहीं पूछा जाएगा, आपसे पूछा जाएगा कि जूल पर मोल में बताओ डेल्टा जी मिक्सिंग कितनी है, जूल पर मोल में। अब जूल पर मोल में अगर बताना है डेल्टा जी मिक्सिंग तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसका मतलब आपको मोलर एंट्रोपी वाला निकालना है, तो डेल्टा एस मिक्सिंग मोलर वाला एक्सप्रेशन यूज करोगे इस जगह पे, तो डेल्टा जी मिक्सिंग, इसको थोड़ा सा ऊपर, डेल्टा जी मिक्सिंग, और अब बच्चे मोलर कैलकुलेट कर रहे हैं तो मोलर कैलकुलेट करने में आप मोलर एंट्रोपी वाला एक्सप्रेशन यहां रखोगे तो ये क्या आएगा, माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा R T summation X I L N X I. अब कुछ चीजें मैं चाहूंगा आप खुद से नोटिस करना सीखो। क्या नोटिस करना है आपको, मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं कि ये expression delta G mixing molar positive आएगा या नेगेटिव, आप इसको डिसाइड करो, ये पॉजिटिव आएगा नेगेटिव आएगा, जल्दी सिंपल मैथ से कर लोगे आप।
मोल फ्रैक्शन की वैल्यू वन से कम या वन से ज्यादा? वन से कम। और अगर कोई वन से ज्यादा बोल रहा है तो उसको फिर से मोल फ्रैक्शन पढ़ने की जरूरत है। Mole fraction is always less than one, तो ये वन से कम होगा। वन से कम किसी क्वांटिटी का नेचुरल लॉग लोगे तो वो नेगेटिव आएगा। ये पूरा एक्सप्रेशन नेगेटिव आएगा क्योंकि टेम्परेचर ऑन केल्विन और आर की वैल्यू कभी नेगेटिव हो नहीं सकती। तो ये डेल्टा जी मिक्सिंग की वैल्यू, चाहे ये वैल्यू आप निकालेंगे ये भी नेगेटिव आएगी, चाहे ये वैल्यू आप निकालेंगे ये भी नेगेटिव आएगा। और एंट्रोपी चेंज जो आपने ये एक्सप्रेशन कैलकुलेट किया है ये बच्चे हमेशा ही पॉजिटिव आएगा। क्यों? ये नेगेटिव और ये नेगेटिव क्या हो गया? Positive. So delta S mixing is positive and delta G mixing is negative. Delta H mixing is zero, delta V mixing is zero. समझ में आया हमने क्या क्या कैलकुलेट कर लिया? डेल्टा वी मिक्सिंग कितना, जल्दी बोले फटाफट, जल्दी जल्दी जल्दी। डेल्टा वी मिक्सिंग कितना? जीरो। डेल्टा एच मिक्सिंग कितना? Zero. Delta S mixing molar एक मोल के लिए कितना आएगा? Minus R sigma X I L N X I. और डेल्टा जी मिक्सिंग मोलर आ गया R T sigma X I L N X I. अब एक काम करते हैं, छोटा सा एक काम और करते हैं। मुझे आपसे यह जानना है कि ये जो डेल्टा एस मिक्सिंग मोलर है, ये एक्सप्रेशन इसका लिखा हुआ है, अगर मैं इसको बाइनरी सॉल्यूशंस के लिए, अब आप बोलोगे सर गैस में कैसे सॉल्यूशंस हैं, तो गैस गैस के मिक्सचर को हम हमेशा ही सॉल्यूशन बोल सकते हैं क्योंकि that is always going to be homogeneous. Solution में सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही तो होती है कि मिक्सचर हमारा क्या होना चाहिए, होमोजेनस। लेकिन गैस गैस का मिक्सचर हमेशा ही होमोजेनस होगा। तो एक काम करते हैं बेटा, ये एक्सप्रेशंस मेरे पास हैं, अब नेक्स्ट पेज पे मैं चलूंगा, इन एक्सप्रेशंस को दोबारा नेक्स्ट पेज पे लिखूंगा और आप थोड़ी सी मैथ्स करके हमें ये बताने की कोशिश करेंगे कि ये जो एंट्रोपी ऑफ मिक्सिंग है इसकी मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू कब अटेन होगी और उसके लिए क्या कंडीशन होनी चाहिए। So let us move to next page. And अब जो भी आगे डिस्कशन करने जा रहे हैं और वो ideal, ideal binary, binary gaseous solution के लिए। तो इसमें आप घबराना नहीं कि गैस का सॉल्यूशन सर कैसे लिख रहे हैं, दो गैसेस का मिक्सचर, बाइनरी का मतलब बच्चे दो गैसेस को हम मिक्स कर रहे हैं। अब मैं अपने इस पूरे जो आगे बताने जा रहा हूं उसके लिए हम सिर्फ बाइनरी को कंसीडर कर रहे हैं, मतलब दो गैसेस के मिक्सचर को। तो मान लीजिए ए और बी दो गैसेस हैं हमारे पास। हमारे पास जो डेल्टा एस मिक्सिंग मोलर का एक्सप्रेशन था बच्चे, वो एक्सप्रेशन मोलर, मोलर वाला एक्सप्रेशन क्या था, ये था बेटा minus minus R minus R Summation X I L N X I, ठीक है। और अगर हम इन दो गैसेस के लिए, let our gases be A and B, मान लो दो गैसेस जो मिक्स कर रहे हैं वो क्या है, ए और बी, उनके मोल्स हमें पता है एन ए और एन बी, तो उन दोनों गैसेस के लिए इसको यूज करते हैं। Delta S mixing molar can be written as what, can be written as minus, चलो एक काम करो, दोनों गैसेस के लिए अगर एक्सप्रेशन लिखना है तो मोलर हटाओ, उन सभी गैसेस के मोल्स के लिए टोटल लिखते हैं, डेल्टा एस मिक्सिंग टोटल। अगर मैं टोटल लिखना चाहूं तो यहां पे क्या आएगा, या चलिए इसी एक्सप्रेशन में वैल्यू रखते हैं, फिर बाद में इसको डिफरेंशिएट कर देंगे ताकि हमारा एक्सप्रेशन ढंग से आ सके। तो मोलर चलिए बताइए क्या आएगा, ये आएगा बेटा माइनस आर, एक काम करते हैं ब्रैकेट लगा लेते हैं, सबमिशन यूज करते हैं, पहली गैस ए तो X A L N X A plus X B L N X B, ठीक। और आपको यह भी मालूम है कि X A plus X B की वैल्यू हमेशा कितनी होगी, वन होगी, क्योंकि हम दो ही कंपोनेंट्स को मिक्स कर रहे हैं ए और बी। क्या मैं यहां से एक्स बी को वन माइनस एक्स ए लिख सकता हूं, एक्स बी को वन माइनस एक्स ए लिख सकता हूं, आप नहीं भी बोलोगे तब भी मुझे लिखना ही पड़ेगा, एक्स बी को वन माइनस एक्स ए लिखना ही पड़ेगा। तो यहां से delta S mixing molar is equal to is equal to minus R summation X A L N X A और वन माइनस एक्स ए लिखूंगा एक्स बी को L N one minus X A लिखूंगा। और अब मैं आपसे क्या बोलने वाला हूं, मुझे चाहिए इस एक्सप्रेशन की, मुझे इसकी मैक्सिमम वैल्यू चाहिए। तो अगर मुझे मैक्सिमम वैल्यू चाहिए तो मुझे इस एक्सप्रेशन को डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। डिफरेंशिएशन आपका काम है, मतलब मैं आपसे चाहता हूं कि आप मुझे ये करके दो, मुझे इस एक्सप्रेशन को डिफरेंशिएट करना है। तो D of delta S mixing molar किसके रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करो, एक काम करो एक्स ए के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर दो। तो डी एक्स ए, जैसे D Y by D X होता है, एक्स ए के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करो और उसको किसके बराबर रखो, उसको रखो जीरो के बराबर। जीरो के बराबर क्यों रखना है, क्योंकि हमें maximum value obtain, maximum minima का कॉन्सेप्ट लगा रहे हैं बेटा, और कुछ भी नहीं है यहाँ पे, मैक्सिमम मिनिमा का कॉन्सेप्ट यूज कर रहे हैं। तो D Y by D X को मैंने रख दिया जीरो। जब आप ये सॉल्व करोगे बच्चे, तो सॉल्व करने पे ये आपको करना है, ये आपको करना है, ये एक्स ए की वैल्यू बच्चे आ जाएगी one by two, one by two. इसका ये मतलब है जब बाइनरी मिक्सचर में ए और बी को मिक्स कर रहे हैं, जब mole fraction of A half है तो डेल्टा एस मिक्सिंग की वैल्यू मैक्सिमम है, मैक्सिमम। अच्छा एक्स ए की वैल्यू हाफ है तो एक्स बी की वैल्यू क्या होगी, एक्स बी की वैल्यू भी हाफ होगी, क्योंकि दोनों का सम क्या है, वन है। ये बात बहुत अच्छे से समझ में आनी चाहिए। तो एक्स ए हाफ पे डेल्टा एस मिक्सिंग की वैल्यू मुझे क्या मिलेगी, मैक्सिमम। तो याद रखना इस पे at this value we will get delta S mixing molar to have a maximum value, ये मैक्सिमम वैल्यू होगी।
चलो एक काम करते हैं, थोड़ा सा पेज को ऊपर करें और इस मैक्सिमम वैल्यू को थोड़ा प्लॉट करने की कोशिश करें कि एग्जैक्टली क्या होगी और ग्राफ पे कैसे दिखेगी। एक काम करो बेटा, आप एक्सए की ये जो हाफ वैल्यू है वो उठा के यहां पे रखो, एक्सए की ये जो हाफ वैल्यू है वो उठा के यहां पे रखते हैं। तो चलिए रखते हैं। ये हमने ये तो बता दिया कि किस कंडीशन पे मैक्सिमम आएगा, लेकिन उस कंडीशन पे वैल्यू, वो जो मैक्सिमम वाली वैल्यू आएगी वो होगी क्या, ये भी तो देखना है। तो एक काम करो, इसकी वैल्यू उठा के यहां चिपकाओ, फटाफट चिपकाते हैं। चिपकाने का मतलब सब्स्टिट्यूट। चलो ये एक्स ए हाफ रखोगे बेटा तो delta S mixing molar molar, और ये है मैक्सिमम वैल्यू, ये है maximum value is equal to R तो बाहर रहने दो, माइनस आर, अंदर क्या रखोगे one by two, L N क्या आएगा वन बाई टू प्लस, अगर एक्स ए हाफ है तो एक्स बी भी कितना आएगा, एक्स बी भी कितना आएगा, हाफ ही तो आएगा, तो हाफ रखो यहां पे और ये एल एन हाफ आएगा। इस माइनस को अंदर ले जाओ, एल एन हाफ को माइनस एल एन टू लिख सकते हो, इसको भी माइनस एल एन टू लिख सकते हो, और माइनस को अंदर ले जाओगे तो वो माइनस कैंसिल हो जाएगा, यहां से हाफ और हाफ वन हो जाएगा, तो ये बच्चे कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आर एल एन टू। देखो कितना सिंप्लीफाइड एक्सप्रेशन आ गया। इतनी सारी मेहनत के बाद हमने देखा कि ये जो मैक्सिमम मोलर एंट्रोपी चेंज है इस मिक्सिंग के लिए, ideal mixing के लिए, उसके लिए ये जो वैल्यू आ गई वो कितनी आ गई बेटा, R L N two, R L N two. अच्छा, इस मैक्सिमम वैल्यू पे डेल्टा जी की मुझे मिनिमम वैल्यू मिलेगी, नेगेटिव में है ना, डेल्टा जी किसमें था, नेगेटिव में। तो एक काम करते हैं, delta G mixing, delta G mixing molar, और ये मुझे मिनिमम वैल्यू मिलेगी, तो minus T delta S, delta H minus T delta, delta H तो जीरो है ideal mixing में, तो माइनस टी डेल्टा एस, इसका मतलब है minus R T L N two, minus R T L N two. ये मिक्सिंग में ideal binary mixing of two gases के लिए, बाइनरी याद रखना क्योंकि हमने जब डिफरेंशिएशन किया तो बच्चे एक्स ए और एक्स बी दो ही यहाँ पे वेरिएबल्स थे और एक्स बी को वन माइनस एक्स ए लिख दिया। आप समझ रहे हो क्योंकि ये पूरा एनालिसिस बाइनरी के लिए क्यों है। अगर वहां एक से दो से ज्यादा कंपोनेंट होंगे तो फिर ये इतना सिंपल नहीं रहेगा, चीजों को पता करना इतना इजी नहीं रहेगा एनालिसिस, फिर वो कॉम्प्लिकेटेड होने वाला है। तो अभी हम लोग सिर्फ बाइनरी पे फोकस कर रहे हैं। ये बेटा आ गया। अब एक काम करेंगे, इन वैल्यूज को कुछ ग्राफ पे शो करते हैं, मजा आएगी। वो ग्राफ बनाते हैं, ग्राफ पे हमें बेटर अप्रिशिएट हो पाएगा कि ये एग्जैक्टली क्या है। होता क्या है, बुक्स में ये ग्राफ जो मैं आगे बनाने जा रहा हूं ये बना होता है, पर बच्चों को कभी समझ में नहीं आता, कभी भी नहीं समझ में आता बच्चों को कि ये ग्राफ ऐसा जो बना हुआ है वो क्यों बना हुआ है। तो बेटा वो जो ग्राफ बना हुआ आपको कई बुक्स में मिलेगा, उसके पीछे का रीजन मैं यहां पे आपको बताने जा रहा हूं। नेक्स्ट पेज पे वो ग्राफ बनाते हैं। चलो आपको ये याद रखना है कि maximum R L N two है और minimum minus R T L N two है, ठीक है। चलिए मैं एक ग्राफ बनाता हूं। एक काम करते हैं, हम दो ग्राफ बनाने जा रहे हैं। तो दो ग्राफ में पहला है वाई एक्सिस पे, वाई एक्सिस पे अब मैं ले रहा हूं delta S mixing molar, right, molar, और एक्स एक्सिस पे ये मेरा एक्स ए है, यहां बच्चे जीरो है और यहां एक्स ए की वैल्यू कितनी है बेटा, वन। अच्छा एक्स ए अगर जीरो है बच्चे, एक्स ए अगर जीरो है तो ऑब्वियसली एक्स बी की वैल्यू कितनी होगी, वन, और यहां एक्स बी की वैल्यू कितनी होगी, जीरो, ठीक। मैंने आपसे बोला कि entropy of mixing is always positive, always positive. Entropy of mixing आपने डेल्टा एस मिक्सिंग मोलर क्या एक्सप्रेशन पता किया था, आपने बताया था ये एक्सप्रेशन था minus R sigma X I L N X I, और ये एक्सप्रेशन हमेशा ही पॉजिटिव आता था। और इसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी थी जब एक्सए की वैल्यू हाफ थी। जब एक्सए की वैल्यू हाफ है, यहां पे कहीं पे एक्सए की वैल्यू हाफ है और यहां पे मैक्सिमम, तो ये ग्राफ बनेगा कैसा बेटा, ये कुछ ऐसा बनता है। और फिर इसका मतलब है इस पॉइंट पे ये ग्राफ मैक्सिमा, ये रहा मेरा मैक्सिमा, जब क्या है एक्सए की वैल्यू हाफ है। और ये है क्या, इस जगह वैल्यू है क्या, ये वैल्यू कितनी है, पीछे वाले पेज पे हमने कितनी आपको बताई थी डेल्टा एस मिक्सिंग मोलर कितना है तो बेटा R L N two, R L N two. Delta S mixing है as we vary fraction of A और बी, ए का फ्रैक्शन चेंज करो या बी का फ्रैक्शन चेंज करो तो डेल्टा एस का ये वेरिएशन है मिक्सिंग, डेल्टा एस मिक्सिंग का वेरिएशन है, ये मैक्सिमा वैल्यू है। अच्छा इसी का गिब्स एनर्जी वाला अगर आप बनाओ बेटा, अगर आप गिब्स एनर्जी के लिए बनाते हो, गिब्स एनर्जी के लिए बनाते हैं तो वाई एक्सिस पे अब मेरा है delta G mixing molar, delta G mixing क्या है मोलर, और इधर बच्चे एक्सए की वैल्यू जीरो है और इधर एक्सए की वैल्यू वन है। Delta G mixing is always negative, always negative, और वो भी इस पॉइंट पे मिनिमम वैल्यू ऑब्टेन करता है, इस पॉइंट पे मिनिमम, और इस पॉइंट के करस्पॉन्डिंग एक्सए की वैल्यू कितनी थी वन बाई टू, और यहां ये वैल्यू जो आएगी वो कितनी आएगी बेटा minus R T L N two, minus R T L N two, ये आपको डेल्टा जी मिक्सिंग की मिनिमम वैल्यू मिलने वाली है, ठीक। तो ये डेल्टा जी मिक्सिंग और ये डेल्टा एस मिक्सिंग। अब बुक्स में जो ग्राफ बना रहता है वो मैं आपको बताता हूं, जो आप बहुत बार देख चुके होगे, अगर आप बुक्स पलटते हो तो, और नहीं पलटते तो कोई बात ही नहीं है, आप पहली बार देखोगे, पहली बार में ही आपको समझ में आ जाएगा। लेकिन जो लोग बुक्स देखते हैं उनको बुक्स में आगे वाला जो मैं ग्राफ बनाने जा रहा हूं वो दिखता है, लेकिन समझ में कभी नहीं आता कि वो है क्या और कैसे बना है। अब करते क्या है, इन दोनों ग्राफ को मैं एक साथ क्लब कर देता हूं। एक काम करूंगा, इन दोनों ग्राफ को मैं एक साथ क्लब कर दूंगा, तो कुछ इस तरह से, ठीक है। इधर इस एक्सिस पे, इस एक्सिस पे मेरा एक्स ए है, और यहां बच्चे एक्स ए की वैल्यू कितनी है, जीरो, और यहां एक्स ए की वैल्यू बेटा वन है। अच्छा, एक्स ए जीरो है तो ऑब्वियसली एक्स बी की वैल्यू वन है, और यहां एक्स बी की वैल्यू बच्चे कितनी है, जीरो। कितनी है बेटा, जीरो। अब आपको जो ग्राफ देखने को मिलता है बुक्स में वो ये मिलता है, वो कुछ ये मिलता है, ये मिलेगा और ये मिलेगा, और यहां पे लेबलिंग नहीं मिलेगी, यहां पे लेबलिंग नहीं मिलेगी। आप देखो ना, यहां पे लेबलिंग नहीं मिलेगी। ये ग्राफ ऊपर कुछ मिला, इधर कुछ मिला। अब इस ग्राफ का मतलब क्या है, अब आपको समझ में आएगा मतलब क्या है। ये जो ऊपर वाला कर्व है बच्चे, ये ऊपर वाला कर्व है, ये किस चीज को रिप्रेजेंट करता है, डेल्टा एस मिक्सिंग मोलर को करता है कि नहीं करता। ये जो नीचे वाला कर्व आ रहा है, नीचे वाला कर्व, ये वाला कर्व, ये किस चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है, डेल्टा जी मिक्सिंग मोलर को। अरे हाँ या ना, रिप्रेजेंट कर रहा है कि नहीं कर रहा। अच्छा एक चीज और, जरा इस वाले ग्राफ को देखो, इस वाले ग्राफ को देखिए, इस वाले ग्राफ को, इस वाले ग्राफ को, मैं कलर थोड़ा, इस वाले ग्राफ को देखो बेटा, इस वाले को, ये वाला, ये वैल्यू क्या है, जीरो, ये जीरो पे, ये जीरो पे है, ये एक्सिस है, ऑब्वियसली एक्स एक्सिस पे वाई की वैल्यू कितनी होती है, जीरो। तो बुक्स में ऐसा भी आपको लिखा हुआ मिलेगा कि this is delta H mixing, और ऑब्वियसली डेल्टा एच मिक्सिंग कितनी है, जीरो। डेल्टा एच मिक्सिंग कितनी है, जीरो। तो आपको ये ग्राफ देखने को मिलता है। हमें जब, जब मैं ये ग्राफ देखता था, जब तैयारी के दिनों में, ऑब्वियसली जब पढ़ाई के दिनों में, मुझे समझ में नहीं आता था कि ये ऊपर गया नीचे आ गया, और ये यहीं पे कहीं पे ऊपर मैक्सिमम, ये यहीं पे कहीं पे नीचे मिनिमम। तो अब आपको वो परेशानी नहीं होगी जो मुझे होती है, हो सकता है अभी तक होती रही हो। ये मैक्सिमम वैल्यू बेटा यहां पे क्या है, यहां पे मोल फ्रैक्शन ऑफ ए कितना है, one by two, one by two maximum, और ये मिनिमम वन बाई टू पे मोल फ्रैक्शन हाफ पे। इसका मतलब है 50% मोल फ्रैक्शन, 50% ऑफ ए है, 50% ऑफ बी है। और याद रखना ये जो भी हम लोग रिजल्ट बना रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ बाइनरी सॉल्यूशंस के लिए अप्लाई करता है। अब एक चीज और, हमने ये पूरा रिजल्ट बच्चों डेराइव किया किसके लिए, आइडियल गैसेस के लिए। और ये जो बाद में रिजल्ट्स मैंने, जैसे ये वाले जो रिजल्ट्स डेराइव किए हैं, ये जो ग्राफ बनाए हैं बच्चों, ये किसके लिए है, बाइनरी मिक्सचर्स के लिए। All these results, although we derived it using ideal gas equation, hold good for ideal solutions also. ये क्या बात है, आप मतलब गैसेस वाले जो नियम है वो आइडियल सॉल्यूशन, लिक्विड सॉल्यूशंस के केस में बच्चों याद है आइडियल लिक्विड सॉल्यूशंस, जब आप दो लिक्विड्स को मिक्स करते हो तो वहां तीन पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, या तो जो मिक्सचर बनेगा वो आइडियल बनेगा, या पॉजिटिव डिविएशन शो करने वाला बनेगा, या निगेटिव डिविएशन शो करने वाला बनेगा। अब वो पॉजिटिव निगेटिव क्या होता है, आई सपोज ये सब आपको मालूम है, नहीं मालूम है तो उस पर फिर किसी दिन डिस्कशन करेंगे, लेकिन मैं बस आपको ये बता रहा हूं कि ये जो भी, ये जो भी रिजल्ट हमने डेराइव किया है गैसेस के लिए, all those results are equally applicable for ideal solutions also. जब आप बाइनरी सॉल्यूशंस के लिए बात करें, ये रिजल्ट्स बाइनरी सॉल्यूशंस के लिए भी, इसका मतलब है जब आप लिक्विड ए और लिक्विड बी को मिक्स करके एक आइडियल सॉल्यूशन तैयार करोगे तो डेल्टा वी मिक्सिंग कितना होगा, जीरो, डेल्टा एच मिक्सिंग कितना होगा, जीरो, डेल्टा एस मिक्सिंग ये एक्सप्रेशन, डेल्टा जी मिक्सिंग का वही एक्सप्रेशन जो हम लोगों ने डिराइव किया है, ये जितने भी रिजल्ट्स हैं तब भी वहां पे वैलिड होंगे। और ये ग्राफ भी वैलिड है, ये ग्राफ आपको उन जगहों पे मिल जाएगा। आई होप बच्चों कि ये पूरा एंट्रोपी ऑफ मिक्सिंग जो काफी थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड माना जाता है आपको समझ में आया होगा। इस पूरे प्रोसेस में बच्चे एक चीज जरूर याद रखनी है कि हमने ideal mixing की है। ये मैं बार-बार इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि हम रिजल्ट्स तो याद रखते हैं लेकिन वो रिजल्ट्स किन कंडीशंस पे वैलिड होते हैं वो भूल जाते हैं और यही गलती करते हैं, क्योंकि अच्छे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स रिजल्ट्स के साथ उन रिजल्ट्स की क्या लिमिटेशंस हैं उन पे भी क्वेश्चन पूछते हैं। रिजल्ट्स याद हैं पर उन रिजल्ट्स के अंदर क्या-क्या लिमिटेशंस हैं वो याद नहीं है, तो हम क्वेश्चन को गलत कर बैठते हैं, कॉन्सेप्चुअली वो गलत हो जाता है। इस पूरे ideal mixing में टेम्परेचर और प्रेशर क्या था, कांस्टेंट। ये सारे रिजल्ट्स बच्चे आपको याद रखने हैं। याद रखोगे तो आपको हर कंपटीशन में, अच्छे लेवल के कंपटीशन में आपको बहुत फायदा होने वाला है। चलिए बच्चों, थैंक यू सो मच।